दोस्टो परहमर दोस्त में आपका "... आज हम बात करेंगे स्थिप्व सिप्टेंग के नाम और उनके कहां !! कौन-कौन मतलब hot and cold दोनों पानी के लिए suitable है, तो CPVC fitting सारी नहीं, इसलिए suitable है hot and cold के लिए, इसलिए CPVC fitting को गरम पानी की fitting भी बोला जाता है, और ठंडे पानी की, तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे elbow की, यह है हमारा elbow, 90 degree elbow कहा जाता है इसे, चोहां पर भी आपको 90 degree दिवार का कोना ह होता है, वहां हम दो पाइपो को joint करने के लिए इसका उप्योग लिया जाता है, तो guys, जहां पर भी आपको लगे band के जर्वयत है, तो इस चीज को वहां उप्योग के आ जाता है, और पौन इंची से साइज से स्टार्ट होता है, और दो इंची तक जाता है, तो guys, यह है elbow ह हमारा, इसको band भी बोला जाता है, और यह guys, हमारी आते है अगली चीज टी, इसको टी बोला जाता है, और यह पौन इंची से साइज से दो इंची साइज से तक अवेबल होती है, जहां आपको तीन लाइन बिचानी एक साथ, एक तो सीडी लाइन और आपको एक लाइन तो यह हमारा, इसको प्योग पाइप जोइंट करने के लिए किया जाता है, एक पाइप इदर से जोइंट करोगे, एक पाइप इदर से जोइंट करोगे, तो आप आराम से दो पाइप को लंबा कर सकते हो, जोइंट के, इसको जोइंटर भी बोला जाता है, इसको कपलर भी जा रही है और वहां आपको पॉन इंची लाइन निकालनी है तो उस जगे से एक पॉन की टी कर जर्वत पड़ती है तो यह भी टी है और यह हमारा एक पॉन का रूडिसर सोकेट रूडिसर बोला जा सकता है या एक पॉन का सोकेट क्योंकि रूडिसर भी बोला जाता है जहां आपको एक live एक इंची उसे चोटी करनी है पोन इंची में यह पोन इंची की लाइन को एक इंची में गरनी है इसका उपयोग किया जाता है तो गैस अगना हमारे चीजЕ बुष पहरी सबुर्द से बुष बोल जाता है इसको पर के तरब यहां सोकेट हो तो आप डारेक्ट एक पॉन का इसको कर सकते हो तो गाई यह और इससे परकार यह सवाइक का बुस है इसमें भी आपको काफी डिफ्रेंट साइज के साइज देखनों को मेल जाएगी दो इंचे तक के बुस और समर अगला प्रोडेक्ट है ब्रास एम्टी यह पूना था कि ब्रास एम्टी से प्राव ठेढी तो थोड़ी काफी महिंगी आती है यह भी दो इंचे तक ब्रास में ब्रावेबल होती है तुसले इसको ब्रास बिआ जाता है क्योंकि ये मेल होती है जो मेल होता है उपर की तरफ इस पस फेर अझर आता है और यह हमारी उप्योंग लिए जाती है सबसे चाहिदा डायुए ट्रीवे डाईवेटर में उप्योंग लिए दे सकते हो, यह आप समझ सकते हो, male female जिसे male के बाहर होती है, female के अंदर thread होती है, उसी परकार यह है, इनका नाम female apty और male apty इसी type एनका नाम है, उसके बाद आता है, हमारी brass tee, जहाँ आपको एक pipe जा रहो हूँ, वहाँ किसी बीच में point देना हो, तो आप अच्छे से इसी ब्राश्टी का उप्योग लेकर आप वहां पॉइंट दे सकते हो इसे पॉइंट आता है कि ब्राश्टी बोला जाता है पॉइंट आती है लेकिन वह अवेबल नहीं होती है क्योंकि काफ़ी चोटा गया उसके बाता है हमारा प्रास एल्बो इसका उप्योग सबसे ज्यादा यूज में लिया जाता है कर्क喜歡 का पॉइंट देने में म्ट eft सबसे ज्यादा पॉइंट इसे का उप्योग में लिया जाता है क्योंकि ब्राश्ट एल्बो जहां पर भी आपको फॉइंट देना हो ending होता है वो ज्यादा तर चांस में end होता है तो जहांद भी उपर से line आरी हो नीचे से line आरी हो तो आप अच्छे से point दे सकते हो side से line आरी हो दो आप 90 degree पर point मिल जाता है जो सबसे इसकी अच्छी बात हैmayın क्योंकि brass elbow सबसे ज़्यादा यूज होता है अगर आप fitting करवाते हो तो brass elbow काफी ज़्यादा यूज होते पीवीशी थोड़ा सस्था पड़ता इसलिए पीवीशी थ्रेड भी empty मनाया जाता है जिस्त परकार यह empty परकार हमारी पीवीशी थ्रेड और यह brass थ्रेड उससे परकार आप देख सकते हो पीवीशी थ्रेड प्राइज में आपको थोड़ा बहुत डिफ्रेंज देखने को मिल जाता है पीवीशी काफी सस्थी आती हो brass काफी महेंगी आती क्योंकि इसके अंदर brass का उप्योग लिया जाता है तो उसे बंद कर सकते हो या कहीं पानी बहरा हो तो आप इससे पाइप के द्वारा तो आप इसे डारेक्टी बंद कर सकते हो सबसे बड़ी अबात ना आपको इसमें चूडी का उप्योग देखने को मिलेगा डारेक्ट आप लगाओंगे और बंद हो जाएगा तो अगला प्र और अगला प्रोडेक्ट है हमारा यूनियन का उप्योग सबसे ज्यादा वहां लिया जाता है यहां आपको पता है भविश्य में यहां कुछ भी खराब हो जाता हो तो उसको खोल के अपन वापिस फिटिंग करता होता है जिसे मोटर के यहां अगर आप पाइप करते हो तो ब बिना आप असानी से यूनियन को खोल सकते हो दोनों तरफ अगर पाइप को एक लगाया और पाइप को काड़णा ॉप्योग होता है तो अगलाग को उता है बोल-वाल पीविसी बोल-वाल बोलड जाता है यह CPVC बोलवाल जहां पर भी आपको पानिंग को चालू बंद करना पड़ता है, टाइम के टाइम के अनुसा, तो उस परकार आप PVC बोलवाल का उप्योग ले सकते हो CPVC, और इसकी पॉन इंची साइज से दो इंची साइज तक अवेबल होते हैं, यह भी, यह CPVC, PVC से थोड क्वालिटी हेवी आती है, ब्रांडिंग के साथ लोगे उतना जितना हेवी पड़ता जाएगा, इसे के साथ आता एकला प्रोडेक्ट एस बैंड, इसको 45 डिगरी बैंड भी बोला जाता है, जो पॉन इंची साइज से लेके, यह भी सभी साइज में अवेबल होता है, तो गाइस यह दिख सकते हो, पॉन इंची 45 डिगरी बैंड, जहाँ आपको 45 डिगरी बैंड देना, अगर आपको लग रहा है कि 90 डिगरी बैंड से हमारा पाइप नहीं जा रहा है, तो आप 45 डिगरी बैंड लगा के, आप आसानी से पाइप को आगे ले जा सकते हो, हमारा इसलिए बोला जाता है, क्योंकि जहाँ एक पाइप लग रहा हो, पहले अगर आपको उपर से पाइप निकालना हूँ, तो आपको लगेगा कि यार उपर से पाइप थोड़ा उपर हो जाएगा, तो आपको यह बैपास का उप्योग करके आप आसानी से यह देख सकते हो, आपको हाइड भी ज्यादा कुछ नहीं होगा, और आसानी से उपर से पाइप चला जाएगा, क्योंकि उस पाइप को आपको हटाना पोसिबल नहीं है, तो उस जगे आप इस बाइपास का उप्योग ले सकते हो, श्टेप ओवर बैंड का, क्योंकि काफी चेगे काम आता है हमार अगला प्रोटेक्ट है, इसके लिए मैं प्रसनल इसका एक वीडियो बनाऊँगा, आपके लिए इसका उप्योग क्या होता है, आपको यह जो पीवीसी पाइप जो बीच में लग रहा है, यह किसी काम का नहीं है, यह आदा इंची का पाइप इसको क्यों डिस्टेंस के लिए पानी जाता है, इस परकार यह दीवाल में लग जाता है, वह बाद में हिलता भी नहीं है, इसलिए इसका उप्योग लिया जाता है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी बैंट हिल जाए, तो बाकी प्रोब्लम आ जाती है, इसके बाद यह सारी साइज आती है, एक निपल के बाद करें तो पहले टैंकी निपल के बाद कर लेते हैं तो टैंकी निपल काफी मैठपून उपयोग में ले जाता है इसको टैंकी जोइंटर भी बोला जाता है इसकी Size एक इंचे से अवेबल लेकर दो इंची तक अवेबल होती है CPVC की अंदर सभी ब्राण में मिल जाएगा आपको इसको आपको खोल के आसानी से आप टेंकी के अंदर से इसको कर सकते हो जिससे की आपकी तैंकी निपल लेकर आप उसके लिए आपको इसमें है उसका जाएंगे और अगर आप पलंबर नहीं है तो आप इन सारे समानों गुनाम और काम आप सोच सकते हैं और उसके बाद है हमारा महटपून चीज इन सामानों को चिपकाने का जो सोलूसेन आता है solvent बोला जाता है इसको CPVC solvent एक अलग-अलग brand में available होती है सभी brandों में सभी तरह की available होती है लेकिन आप जितना अच्छा उपयोग लगए यह yellow color का आता है देखिए material पूरा material में आपको खोल के बताता हूँ यह yellow color का आता हलका गाड़ा भी रहना चाहिए हलका डीला भी रहना चाहिए पूरा सुका हुआ निकल जाए तो आप जितनी पूरानी branding के पूरानी date से लोगे तो जितनी खराब आईगी इसलिए latest date की आपको लेनी चाहिए यह महत्पून चीज़ है क्योंकि pipe के और solvent का उपयोग आप इन सब सामानों के चिप्तने के लिए किया जाता है क्योंकि अगर आपको solvent खराब लिंकरी और casing हुआ तो आपको सारी टाइस तोनी पड़ती है और सारा pipe खराब हो जाता है तो इसलिए आप solvent अच्छे प्रांट के और अच्छे चीज़ का लिए जिससे आपको बाद में समश्या ना हूँ क्योंकि solvent ही महत्पून उपयोग है और guys वीडियो अच्छे लगी हो वीडियो वीडियो को पता चल जाए थैंक यू को वाचिंग माई वीडियो